Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope all are doing great. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ फिलिप्स ब्रेंड का स्ट्रेटनर and ट्रायर जो कि मैंने मिंत्रा से मंगवाया है. So without any further ado, let's get started. So guys, मैंने ये मिंत्रा से ओर्डर किया था, कॉम्बो. As you can see, ये मिंत्रा के पैकेट में आया है. So guys, इसकी पैकेटिंग कुछ इस तरीके की है. इस तरीके के बॉक्स में ही मुझे रिसीज़ हुआ है. तो मैं इसको ओपन करके आपको दिखाती हूँ, ये किस तरीके का दिखता है. So ये इस तरीके के तोनों दिखते हैं, as you can see. It's pink in color and it's black in color. So मैं one by one इनके reviews आपके साथ शेयर करूगी. So सबसे पहले बात कर लेते हैं, ये पिंक color का है. और इसमें उपर इहां पर कुछ डिजाइन दे रखी है. लाइट पिंक फ्लॉवर्स टाइप बने हैं इसमें. And ये 1000 वाट का है. इसमें यहां पर आगे नुजल दिया गया है. जिससे हमारे बाल को अच्छे से ये ब्लोड ड्राइ कर सेके. And यहां पर इसको switch दिया गया है. यहां पर two settings ऐसमें. This and this on and off होता है. यहां पर थोड़ा high होता है. यहां पर जादा high होता है. As you can see. So, it's so shiny and sturdy. And कुछ ब्लोड ड्राइब फोल्ड हो जाते हैं. But यह नहीं होता है. But कोई बात लहीं. एक 360 वाली बायर नहीं है. यह देख सेते हैं. But लंबी काफी है. यहां पर देख सकते हैं. तिनी लंबी है यह. And यहां पर एक holder दिया गया. इसको आप आसानी से hang कर सकते हैं. कई पर भी अगर आपको hang करना होता हो. So, overall it's very good blow dryer. मैं आपको इसका एक demo दिऊंगी. So, आप वो चेक कर लीए. यह कैसे बाल करता है. Guys, यहां पर मेरे हलके से बाल वैट हैं. क्योंकि मैंने हेर वाश किये थे. मैंने just switch on किया. And then मैंने dry करना start कर दिये. And आप देख सकते हैं. एकदम से volume आया मेरे hairs में. And काफी अच्छे से इसने मेरे बाल dry कर दिये. And एकदम से बल्लीकुल अच्छा सा volume दिया. मुझे तो यह काफी पसंद आया. आप इसको try कर सकते हैं. So now let's move on to the straightener. यह कुछ इस तरीके का दिखता है guys. And यहां पर लिखा है Miss Freshers Straight Phillips. And यहां पर इस पर डिजाइन दी रखी है. पिंक कलर की. जैसा प्रायर में दे रखी थी. इसी टाइक में है थोड़ी. And इस तरीके कि लिए कुछ दिखता है. इतना पतला है है. यह जो यहां पर coating भी रखी है. यह सेरमिक कोटिंग है. And यह 60 सेकेंड में गरम हो जाता है. इससे स्प्रेट करते हैं हमारे हैर्स पर काफी अच्छे से ग्लाइड और स्मूथली ग्लाइड करता है. Because मैं यह इसलिए कह रहे हूं क्यूंकि मैं यह 6-7 ताइम्स यूज़ी है अपने हैर्स पर. So मुझे तो यह अच्छा लगा. और बहुत ही स्मूथ बिल्कुल अजीब सा वालों को नहीं करता है. बहुत स्मूथ फिनिश देता है यह. So मुझे यह अच्छा लगा. And आप देख सकते हैं इसकी वायर 360 डिग्री है. यह देखिए पूरी खूम सकती है यह. And यहाँ पर इसको यह holder दे रखा है. इसको भी आप हैं कर सकते हैं. इसकी वायर देखिए इतनी लगडी है. इसकी वायर पी कती लगडी है. As you can see. और इसमें यहाँ पर इंडिकेटर दे रखा है. ड्रेट करका इंडिकेटर है. And यहाँ पर जस्ट अन और ओफ है. On and off बटन दिया गया है. इसका टेमपरेचर जो है 210. Centigrade में पिक्स रहता है. So overall यह भी मुझे बहुत पसंद आया. इसका मैं आपको डेमो दूँगी. आप देख सकते हैं कैसे वर्ट करता है. और कैसी फिनिश देता है. यहाँ पर इसका अन कर लेना है. And then मैं यहाँ पर चैक कर रही हूँ कि यह गरम हुआ है और नहीं. And then मैंने अपने हेर पार्ट लिया आगे का. And then मैं यहाँ आप स्लोली स्ट्रेट कर रही हूँ. जैसा कि आप देख रहे हैं. बहुआ बहुत अच्छी इसे स्प्राइब कर दिया एप अच्छी बालों बहुत प्राइब एपने च्छी एपको अच्छी लग रहे थे मुझे प्राइब बहुत पसना आए इसको मैंने 1500 में पर्चेज किया था और यह जब मिंद्रा पर सेल चल लही थी तब मैंने यह ओर्डर किया था तो यह मुझे 15 डेज में रिसीव हुआ था वोप यू गाइस इंजॉइड मैं वीडियो अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज दू लाइक मैं वीडियो, सब्सक्राइब तो मैं चैनल और हिट दे बेल आइकन पर एनधर अपडेट अगर आप चाहते हैं इसको खरीदना तो मैं इसकी परचेस लिंक्स में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी मिलते हैं मारे नेक्स्ट वीडियो में तब जाके लिए बाई बाई गाईज